रोजगार कम्प्लीट हुआ है एक लाख चौवन हजार लोगों का डेड़ लाख लोगों का रोजगार भी कम्प्लीट हुआ है Employment orders मिल गए लोगों का registration हो गया आगे जॉब में अब उनके ट्रेनिंग के लिए लोग जाने लगे जैसे यह प्रोसेस कंप्लीट हुआ नेक्स्ट प्रोसेस चाल हुआ बहुत लंबे समय से सबकी डिमांड थी कि इसको एन्वल बनाये जाए एन्वल इसलिए बनाये जाए अगर चार-चार-पांच-पांच साल के गैप में आता है तो कई लोगों की एज निकल जाती है उसमें है इसलिए अब एन्वल सिस्टम की तरफ मूव कर रहे है जैनुरी में एप्रिल में जून में और आक्टोबर में इन यह चार जो चार बड़े चंक है एलपी टेकनिकल नॉन टेकनिकल और ग्रूप लेवल वन यह जो चार बड़ी कैटेगरीज हैं इन चार बड़ी करें एप्रिल में नॉन टेकनिकल स्टाट करें जून में और अक्टोबर में स्टाट करें लेवल वन और यह साइकल चलती रहे इस प्रोसेस पे सारे की सारे कैंडिडेट्स की डिमांड लंबे टाइम से रही है कि चार चार साल का जो फेज होता है पांच साल का फेज होता ह कई लोग एज बार हो जाते हैं उसमें एक हर साल आपको opportunity मिलती रहेगी तो सबको opportunity मिलेगी इस thinking के साथ आगे बढ़े और इसी thinking और इसमें भी जितनी requirement थी उससे ज्यादा भी notify किया है एक साल के साब से जो requirement है एक साल के साब से अगर जैसे local pilot का matter है कितने लोग retire होते हैं उसस से ज्यादा लिए टेक्निशन का है तो टेक्निशन का जो एप्रिल के आसपास एप्रिल से पहले निकलाएगा क्योंकि हम लोग वो model code of conduct को भी avoid करना चाहते थे वरना normal process में April में निकलता technician का पर model code of code को avoid करने के लिए पहले निकाला है तो जैनुरी एप्रिल जून ऑक्टोबर फिर अगले साल वापिस इस हिसाब से प्रोसेस कर रहे हैं एक साल में कितने jobs निकलेंगे इसमें डिपेंड करेगा जिसकी जितनी requirement है हर एक zone की अपनी requirement आती है हर डिविजन की requirement आती ह को estimate नहीं और workshop से आती estimate बनता है बंद की तो निकलता है फिर estimate बन-बन की निकलता है ना फिर हरे category के लिए अलग लग बनता है अभी डेल लाख लोकों को job दिया है आप सोचे उस एक्जाम की complexity 500 से ज्यादा शहर कितनी शिफ्टे है अजार से ज्यादा शिफ्टे 15 languages एक एक कर करेंट आई जिरो कंप्लेंट कहीं पर कोई पेपर लीग जिरो पेपर लीग कंप्लीट वन आई तम ट्रांस्परेंट लिए परलेमेंट में हमारी ओपोजिशन के लोग कॉंग्रेस के एक MP बोले कि आश्चेरी चकित है